नमस्कार बच्चों मैं डॉक्टर संध्या आपको पिशली कक्षा में संगीत वादन तबले के विशय में मैंने आपको जैनकारी दी उसी स्रंखला में आगे बढ़ते हुए आज मैं आपको भारती वाद्य और उनका वरकी करण इसके बारे में बताऊंगे पिशली कक्षा मेंने संगीत वादन और वाद्य तीनों के बारे में व्रिस्तर तौर पर आपको जैनकारी दी दी आज उन्हें वाद्यों को लेकर और आगे बढ़ते हैं कि वाद्य सभी प्रकार के प्राचिनकार से ही हमारे अहां प्रयोग में आ रहे हैं और धीरे धीरे परिश्कृत रूप में होकर यह जो हमारे सामने अब वाद्य जिने हम प्रयोग में ला रहे हैं वो कई श्रेणियों में बाटे गए विद्वानों का जो एक मत जादा प्रचलित हुआ है वह यह है कि वाद्यों को चार प्रकार में बाटा गया है चार श्रेणियों में रखा गया है यह भी कहा जा सकता है तो यह चार श्रेणिया कौन कौन सी हैं मैं आपको बताती हूँ पहला ततवाद्या दूसरा शुश्रिवाद्या तीसरा घहनवाद्या और चोथा अवनद्यवाद्य है ततवाद्य में वे वाद्याते हैं जिसमें तार लगे होते हैं तो इन वाद्यों में तारों की आंदोलन या कमपन से स्वरोतपत्ती होती है ऐसे वाद्यों में मुख्य रूप से सितार, वालन, इसराज, सारंगी ये वाद्य आते हैं इन वाद्यों को दो तरीखे से बजाया जाता है पहला एक अंगूठी के माद्यम से जो के खास छले नुमा होती है और उसमें तरजनी उंगली में पहन कर इसको तार से स्वरों को छेडा जाता है तब स्वरों की पत्ती होती है दूसरा एक पत्ती की सहायता से भी बजाया जाता है और तीसरा इसमें गज, कमानी और बो से तारों को रगड कर बजाया जाता है आपने देखा भी होगा इसको अब हम आते हैं शुशिरवादे में दूसरा हमारा है शुशिरवादे शुशिरवादे में वाद्यों में स्वरों की उत्पत्ती मुँ से फूप कर या हावा के दबाव या जोर से होती है ऐसे वाद्यों के अंतरगत बासुरी, शेहनाई, हार्मोनियम और माउथ हारगन जैसे वाद्य आते हैं तीसरे नमबर पर आता है घन वाद्य घन वाद्य ऐसे वाद्य हैं जो धातु निर्मित होते हैं और आपस में टकरा के जिनका स्वरोंत्त्ती होती है इन वाद्यों के अंतरगत मजीरा, जांच, घंटा, घडियाल इस तरह के वाद्य आते हैं फिर है अवनत्य वाद्य अवनत्य वाद्य के अंतरगत वे वाद्य आते हैं जिनके मुपर चम्रा मड़ा होता है ऐसे वाद्यों को उंगलियों से, पूरे हाथ से या फिर डंडी की सहायता से पीट कर आगहात करके बजाया जाता है इन वाद्यों में धूलक, तबला, नाल, नगाडा, इत्यादी वाद्य आते हैं इनको आप पढ़िये, समझिये और इसका अध्यन करिये इससे संबंदित प्रश्ण भी मैं आपको दे रही हूँ उसका उत्तर लिखिये और फिर मुझे भेजिये धन्यवाद